तुम्हें सरदार शेहरोप चनाफ की बोटिंग के बाद आटीडीसी अध्यक्ष धर्मेन राठोर ने बड़ा दावा किया कहा कि कॉंग्रिस पार्थी के प्रत्याशिया निल्शर्मा तीस हजार से अधिक मतों से विजवाई होंगे दरसल मतदान के बाद रतंगर में प्रेस पारता की राठोर ने सौरान कहा कि गुड गवर्नेंस के दम पर चनाफ भारी मतों से जीतेंगे फ्लाक्षिप यूजनाएं चलाए गई उसका लाप्रदेश की जनता को मिल रहा है जिससे हर वर्ग खुश है साथी धर्मीन राठोडी बीजेपी पर जम कर निश्वाना साधा कहा कि बीजेपी के तीन-तीन नेता मुखिमंत्परी के चेहरे बन कर घूम रहे हैं उनके रहते हुए बड़े अंतर से ये जनाव भारती जनतापाटी हार रही है से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बीजेपी के आगामी विधान सभाचनावों में क्या हालत होने वाली है मैं आपको मिडवे के बारे बता है आटीडिसी का जो मिडवे है वो कम चलने की वज़े से हमने उसको सरकार को सरंडर कर दिया है क्या हो सकता लेकिन अगर आप तुरना करेंगे बीजेपी के राद से और पांच साल जो पीजेपी का राज आ राजस्ताह राजस्तान में तो कोई सब्सक्राइब तो इतने जबर्दस भूट है मैंने कहा रहे आपको कि चुरू जी लेके दो देता राजंदर जी राठोर सपीस पुनियां उनके रेते वे चुनाव अगर वो हजारों में मेरा ये दावा है तीस हजार से उपर से ये सीट कॉंगरेस की धोली में आएगी और सब्सकें अभी में चुना हुए है जितने हैं उनेसों बावन में पहला चुना हुआ हुआ मेंसे दोजना भावन से लेके 2 जार 27 जब जब सरकारे रही है सशञंदा विरोधी उस तुनाओं में उनका लहर रही है ये पहला बार इसा हुआ है कि नो में से बीजेपी के वर एक सीट जीती है तो यह तो उनको आप अद्दा लगाने जो कहां रहे हैं जो व्यबस्ता है रतंगड में कुछ कम ही रह गई हो आने वाले समय उसको दुरुस्त करेंगे ठीक करेंगे तो कि बजट आने वाला है अभी मुख्यमंत् पर पुरा फोकस किया जाएगा जितनी भर्तिया हमारे चार साल के राज में निकली है उतनी भर्तिया बीजेपी राज में नहीं निकली है